हेलो फ्रेंट्स मैं हूं भोली और स्वागत करती हूं आप सभी का आपके अपने चैनल कुक विद भोली में तो फ्रेंट्स मेरे चैनल का नाम बहुत ज्यादा लंबा हो रहा था लोगों को ढूनने में बहुत प्राब्लम हो रही थी इसलिए मैंने आज नाम चेंज कर दिया है इंडिया रेसिपी विद भोली से हटा करके इसका नाम मैंने कुक विद भोली रख दिया है तो चलिए आज की रेसिपी शुरू करते हैं आज हम बनाने जा रहे हैं साबू दाने कवड़ा तो इसके लिए मैंने दो कप साबुदाना लिया है यहाँ पर और क्योंकि मैं इसे सुबर टिफिन के लिए बनाने वाली हूँ तो इसे रात में भी गा के रख दोंगी तो सबसे पहले इसे अच्छे से धो लेते हैं दो बार और इसमें इतना पानी डालना है कि यह बस यह डूबा रहे अच्छे से पस इतना ही पानी डालेंगे और ढाकर के छोड़ देंगे बिल्कुल भी जादा पानी नहीं डालेंगे नहीं तो यह बनेगी नहीं अच्छे से तो देखिए ये बस साबोदाना डूबा हुआ है मैंने उतना ही पानी डाला इसमें अब इसे मैं रात भर के लिए छोड़ दूँगी अगर आप सुबह ही बनाना चाहते हैं इसे तो आप दिन में दो तीन घंट टबी का लेजिए तो भी ये बन जाती है असानी से और अगर आपके पास समय नहीं है तो भी आप हलका सा रोस्ट कर लिजे और मिक्सी की जार में डाल लिजे और वैसे भी बना सकते हैं इसे पीश करके तो हलका सा भून चुका यह, लगबाग 5 मिन ने भून लिया जह छाए और इसका छिलका अपने आप ही फिर असानी से निकल जाता है थोड़ा सा ठंडा हो जाएगा उसके बाद हम हाथ सी अच्छे से मसल लेंगे और इसका सारा छिलका अलख कर लेंगे उसके बाद इसे मिक्सी के जार में डाल करके इसका दरदर सा पाउडर बना लेंगे अब यहाँ पर एक बड़ा बरतल लिया है मैंने जिसमें सारी चीजों को हम मिक्स करेंगे तो जो साबुदाना भिगा करके रखा है हमने देखे कितना अलग-अलग सा पूरा दाना है इसका थोड़ी सी धनिया की पत्ती और दो हरी मीर्च है कटी हुई तो मैंने इसे बड़े-बड़े पीस में रखा है क्योंकि आसानी से ये निकालते बन जाता है ना बच्चे खाते है तो मुह में लग जाता है इसलिए मुह फली भी इसी में डाल देंगे हम यहाँ पर मैंने पांच बड़े साइच के आलू लिया है आलू को हम हाँ से अच्छे मैश करके डालेंगे आलू हमें इतना डालना है कि ये सारी चीज़े अच्छे से बाइंड हो जाए इसमें और साबुदा ना अलग अलग ना विखरे इसलिए हम यहाँ पर आलू को इस्तिमाल कर रहे हैं आप इसमें अपने स्वात के अनुसार जीरा या तील जो भी आप डालना चाहिए डाल सकते हैं चिली फ्लेक से स्वादनस्वार आप यहाँ पर PCV लाल मिर्ज का भी उप्योग कर सकते हैं स्वादनस्वार काला नमक और उसी को ध्यान में रखते हुए यहाँ पर हम रेग्योलर नमक भी डालेंगे अगर आप उपास में बना रहे हैं तो इसमें काला नमक या सेंधा नमक जो भी आप खाते हैं उसी का ही उसक किजिए मैं इसे ऐसे ही खाने के लिए बना रही हूँ तो बस टेस्ट के ही साब से डाल दी हूँ सारा चीज अब सारी चीजों को अच्छे से मिक्स कर लेंगे हास से इसका एक डो जैसा बना लेंगे ऐसे बंधने लगती है अब इसे एक बड़ा का शेप देंगे तो देखिए बहुत अच्छे से यह मिक्स हुई है आलू का बाइंड भी ठीक है यहाँ पर तो यहाँ असानी से बन ज करने के लिए चड़ा दिया है कड़ाई में तो देखिए इस तरह से सारे बड़े माने तयार कर लिए हैं अब चलिए इसे फ्राइ कर लेते हैं तो मीडियम गरम तेल में डालेंगे हम इसे बहुत ठंदर तेल में डालेंगे तो यह बहुत सारा तेल एपज़रों कर लेगी पीपने अंदर अबלה इसलिए हलका घरम में डालें आप तो इसे अमलट करके सभी तरफ सटमस्य जेक लेंगे और खला सा गोल्डन अगया है इसका तो अब हम यहाँ पर इसको निकाल लेंगे देखिये किता प्यारा सा कलर आया इसका तो हलका सा कलची को यहाँ पर हम रोक लेंगे ताकि एक्स्ट्रा जो भी तेल है वो निकल जाए यहाँ पर और इसी तरह से सारे वड़े हम डाल करके फ्राइ कर लेंगे आप इसे हरी चटनी या दही के साथ में दही की चटनी या सॉस जैसे भी आप सर्व करना चाहते किजिए ये खाने में बहुत टेस्टी लगती है तो आप लोगों को ये रेसिपी कैसी लगी जरूर कमेंट करके बताइए और अगर आप नए है इस चैनल पे तो प्लीज वीड आप तक के लिए जैसे क्रिशना